एकजारो टाइल्स आज इस वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे कि एकजारो टाइल्स के अंदर फंडमेंटली कैसे दिखाई दे रहा है और उसी के साथ जानेंगे कमपनी के उपड़ एक कंसर्ड और एक गुड डियूस के बारे में भी तो चलिए एक एक करके जान लेते है तो सबसे पहली यहाँ पे जो चेर्मेंट का मैसेज कंपनी ने यहाँ पे दिया है वो आपको देख लेना चाहिए तो चेर्मेंट यहाँ पे future vision बताते हुए यहाँ पे speech के अंदर कहा है कि जो fuel का cost है वो बढ़ते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है हाला कि आपको पता होगे कि recent condition में fuel का price लगातार increase ही होते जा रहे है तो वो एक negative point आपका management यहाँ पर मानते हुए दिखाई दे रहे है इसलिए company का जो year on year आप volume देखेंगे तो 1% ही यहाँ पर दिखाई दे रहे है हाला कि revenue के अंदर 8% का growth दिखाया है लेकिन volume के अंदर just company ने 1% ही growth यहाँ पर दिखा चुके है तो fuel cost एक negative point मानते है यहाँ पर management लेकिन उसी के साथ-साथ management का जो chairman है उसने ये भी कहा है जो यहाँ पर major macro developments यहाँ पर जारी हो रहे है infrastructure के अंदर निबेस हो रहे है वो बहुत ही तेजी से हो रहे है तो इसलिए उसके अंदर boost आप देख पाएंगे और demand domestic के अंदर बहुत ही जादा आप बहुत ही जल्दी देख भी पाएंगे और especially आप exaro tiles की बात करें तो 2015 में company यहाँ पर 1000 million रूपीज यहाँ पर sale करता था वो within 3 year company double कर चुके है तो यह बहुत ही positive strength company के अंदर आप यहाँ पर देख पा रहे है और exaro tiles के अंदर सबसे जो खास बात है company का जो own manufacturer है वो बहुत ही जादा है अगर आप बड़े बड़े company से compare करेंगे जैसे कजार या ceramic जैसे company से compare करेंगे तो जिस तरह से company यहाँ पर outsourcing करते है कजार या ceramic जैसे company लेकिन exaro tiles के अंदर वो नहीं है तो यहाँ पर own manufacturing company का बहुत ही जादा strong आप देख पाएंगे यहाँ पर 2021 में 98% का own manufacture होता था वो outsourcing थोड़ा से increase हुआ है लेकिन अभी भी company के पास own manufacturing बहुत ही जादा strong आपको दिखाई देगा यहाँ पर positive बात किया है इसके अंदर positive बात यह है कि यहाँ पर margin थोड़ा सा increase करते हुए आपको दिखाई देगा एक्जारो टायल्स compare to other company क्योंकि company का खुदी manufacture करेगा तो company थोड़ा सा ज्यादा भाव में यहाँ पर बेच पाएगा तो अगर आप एक्जारो टायल्स के अंदर total growth की बात करें यहाँ पर तो 1% ही growth यहाँ पर आप देख पाएंगे लेकिन आप revenue के अंदर compare करेंगे तो यहाँ पर 9% का revenue company year on year basis दिखा चुके है quarter wise company को revenue zone हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पर company south के अंदर 29% की हिस्टार ही हाँ आपर market share gain करते है उसी के साथ यानिकि जो total revenue वहाँ से 29% south से company earn करते है वेस्ट में company बहुत ज्यादा मजबूत आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि company west से 48% से भी ज्यादा revenue earn करते है लेकिन north में थोड़ा सा minor सा यहाँ पर दिखाई दे रहा है और export company का बहुत ही कम दिखाई दे रहा है क्योंकि company जस नया है और company export धिरे धिरे improve कर रहा है लेकिन supply chain के अंदर थोड़ा सा pressure बनते हुए दिखाई दे रहा है इसलिए company का export थोड़ा सा pin यहाँ पे दिखाई दे रहा है company के अंदर interest coverage ratio 2.75 का रहा पिछले 9 महिने के अंदर debt equity ratio आपको देख लेना चाहिए यह बहुत इंटरेस्टिंग दिखाई दे रहा है company यहाँ पर नया listing होने के कारण company जो पैसा उठाया है वो ज्यादा तर हिस्सा debt को कम करते हुए दिखाई दे रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है तो last year company का जो debt equity ratio था वह 1.18 परसंट था जो बहुत ही ज्यादा दिखाई दे रहा है other expense इसका पीछे का main reason जो मैं पहले बता चुका हूँ यहाँ पे है fuel का cost यहाँ फ्यूल का cost company को बहुत ज्यादा भरना पड़ रहा है और सिरमेक industry के अंदर fuel का cost बहुत ज्यादा mandatory है क्योंकि fuel cost सबसे ज्यादा ओही पे खर्चा करता है सिरमेक company तो ओही पे यहाँ पे increases दिखाई दे रहा है इसलिए company का margin भी आप देखेंगे यहाँ पे pressure में बनते हुए दिखाई दे रहा है 15.1% थी margin यहाँ पे company दिखा चुका है जो last year था 20.3% य लेकिन company का margin pressure में है क्योंकि company का जो fuel cost है वो बढ़ गया है अगर आप Xero trials company को long term के सबसे भी देखते हैं तो company यहाँ पे sale के अंदर लगातार growth दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे 128 क्रोर का sale करता है 2016 में वो बढ़ते बढ़ते 255 होते होते दिखाई दे रहा है March 2021 तक अभी latest जो quarter आया है वहाँ पे 85 क्रोर का company यहाँ पे जो sale है वो दर्ज कर चुका है तो जो आगयाने वले साल है उसके अंदर आप average लगाएंगे तो करीब करीब यह जो sale है वो 300 क्रोर क्रॉस करते हुए आप देख पाएंगे तो यहाँ पे जो sale का जो growth है वो लगातार company maintain करते यहाँ पे थोड़ा सा degrowth दिखाया है लेकिन future में यह company बहुत भी अच्छा दिखाई दे रहे है साथ ही साथ company के जो margin है वो भी company थोड़ा सा maintain करते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे है net profit company थोड़ा सा up and down अभी भी है क्योंकि company के जो taxes है ने वो थोड़ा सा बढ़ते अंक कम होते हुए दिखाई दे रहे है तो जैसे कि मैंने पहले भी कहा चुका हूं company का जो borrowing है वो company ने यहाँ पर down कर चुका है क्योंकि company यहाँ पर IPO की कारण बहुत सारा पैसा उठाया था वो पैसा company borrowings को कम करते हुए दिखाई दे रहे है इसलिए company का जो करजा है वो बहुत ह डाउन होते हुए आप देख पा रहे हैं तो अगर आप एक जारो टालिस के अंदर निभेश करना चाहते हैं तो यह अच्छा फंडमेंटल स्ट्रॉंग कंपनी दिखाई दे रहे हैं और कंपनी का जो फ्यूचर ग्रोथ है वो भी अच्छा दिखाई दे रहे हैं तो आज वीडियो में इतना ही सी यू आन निक्स्ट वीडियो